हाई गाईज मेरा नाम राशिद अली है वो मेरे स्मार्ट टेक आर चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं फिर से एक नई वीडियो के साथ आया हूँ जो की बीए सिक्स का वीडियो है गाईज मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए कमेंट्स भी कीजिए कि मेरी आने वाली वीडियो बहुत ही यूसफुल रहेंगी जो की बीए सिक्स से उपर मैं अपना वीडियो बनाने वाला हूँ ब तरही लेकिन निकलने वाली जो किय यूज को कैयते कॉंट्रों के जाता है वह का शुत्राइब यहींट सिक्स में अब पहले आपने आपने देखा हो ऊगा व्र यहे ही चीजिए यह technology use हो रही है तो गाइस मैं बताना चाहूँगा कि उसी टेक्नोलोजी में जो जो parts जो use किये गए हैं bs6 के अंदर यह कोई technology नई technology नहीं यह कासी पुरानी technology है लेकिन जो जो parts use किये गए है bs6 के अंदर मैं धीरे धीरे हर एक एक पार्स के वीडियो बनाऊंगा हर एक पार्स के बारे में आपको समझाने की कोशिश करूँगा जैसे कि आप देख रहे हैं कि फिर भी मैं एक बार कहना चाहूंगा पिलीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आने वाली बहुत ही यूसफुल वीडियो रहेगी हो हर ब्रा इस्व सा इस तो कैसे रिजल्ट करना है यह मेरी जो वीडियों वाट टेक्निकली वीडियों है तो चलिंफ करते हैं तो बाताना चाहूंगा सबसे पहले आपको बनाया है एक इंजन से निकलने वाला जो जो गैसीजी साइलें सडेर इस तरीके का आपको दिखने रहें बोलते हैं केट कॉन केटिली कनवर्टर इसमें लगे हुए हैं जो की डीप जो की इंजन से निकलने वाली हार्वू गैस को कंट्रोल किया जाए इनके थ्रों कुछ टेक्नालोजी और भी यूज की गई है जिसकी मदद से हम इन सब पूरा सरक्विट को लेके इमेशन को कंट् के लिए यूज किया गया है तो गाइस मैं आपको बनाना चाहूंगा कि इस तरीके का आप वीडियो देखेंगे मेरा तो काफी आपको बेहर पसंद आएगा और बहुत यूज फूल वीडियो रहेगा ये आपके लिए इंजन से निकलने वाली जो हार्मफूल गैस होती या है ये मेर्टिंग यूनिट का यूज किया गया है मेर्टिंग डिवाइस का यूज किया गया है वो कैसे जलाता है मैं आपको इसके बारे में भी बताऊंगा जब हमारी गारी स्टार्ट होती है और सूट हैश ज्यादा जमा हो जाता है यानि के डीजल के जो पार्टिकल होत करती है तो मैं इसमें जादा डिटेल में बात नहीं करूंगा सिर्फ में इतना समझाऊंगा कि एक मिटिंग डिवाइज इसमें लगी हुई है ब्याइजिक्स के अंदर ये डिवाइज लगी हुई आ रही है और मैं इसी के बारे मैं आपको अच्छे से बताना चाहूंगा कि ये विटिन डिवाइस किस तरीके से काम कर दिए सबसे पहले माँ को यह पताना चाहिए जब भी डीपी एव यानि कि सूट पार्टिकल जमा हो जाएंगे उसको इंजेक्ट करने के लिए यानि कि डीजल का स्प्रेय किया जाएगा जब गाड़ी स्टार्ट होगी उसमें उसक कि दुमें का जो टंप्रेचर होगा उस टंप्रेचर और भी जादा हीट करके इस जमें हुए डीजल को जलाया जाएगा और जलाके इसको बहार निकाला जाएगा यहां से यह बहार निकलेगा तो इसका जो रोल है वो यही है सिफ डीजल को डीजल को इंजेक्ट कराना होता है उसको जलाके बाहर निकलना है दूमे में तो यानिके harmful gases को control करने के लिए भी ये भी मदद करता है लेकिन साथ में इसमें यूरिया है एड बलू भी साथ में दिया है लेकिन हम उसके बारे में भी बात नहीं करेंगे हम सिर्फ बात करेंगे हाइड्रोकार바न यानिके HC यूनिट यानिके मिर्टिंग बीवाईज और यूस की कहिये वो इसका काम क्या है उसका सिर्फ इतना ही काम है कि जो dpdf में जमा हो जता है उसको इंजेक् करा के धूंए में इंजेक्ट करा के जलाता है और जलाने के बाद वापस बाहर निकल जाता है जिसे कि हार्ट्र गैसिस कंट्रोल हो जाती है तो मैं बताना चाहूंगा आप यह दाद देख रहे हैं साइड में आकर देख सकते हैं आप यह देख रहे हैं इस सब्सक्राइब में आगे देख सकते हैं यह इसको बोलते हैं मिट्रिंग डिवाइस इसको बोलते हैं मिट्रिंग यूनिट इसको बोलते हैं इंजेक्शन यूनिट यह पूरा डेजल का सर्कुट को कम्प्लीट करते हैं जैसे आप नहीं देखा यह इंजन है इंजन से निकलने वाला धुआं धुआ किसमें DOC में होके जाएगा फिर DPF में होके जाएगा और DPF में सीधा होते वे आपका SCR में परस्यास होते वे ASC में होके वहाँ निकलेगा मैं इनकी फुल फॉर्म तो मैं बाद में आपको बताऊंगा लेकिन अभी सिर्फ इसको हम समझते हैं मैं इसके फॉर्म और इसके उपर पूरा वीडियो लेकि भी आओंगा निकलने माला यहाँ से निकलने वाला जो दुआ हैं यहां से निकलने वाला जो harmful gases हैं सिर्फ dpf इसका जो काम है उसका सिर्फ यही काम है कि जो particle जमा हो जाएंगे suit जमा हो जाएगा उस suit को diesel का injection कराएंगे जो धुआ निकल रहा है उसके अंदर injection कराएंगे उसके temperature को और भी ज़ाधा heat करके और जो इसके अंदर डीजल जमा हुआ है उसको बहार निकालना है चलेगे जलाके बहार उसको निकालना होता है तो गाइज यह सिर्फ इसका काम है तेकि इसमें क्या-क्या है यह डिवाइस के अंदर आप देख सकते हैं हमने यहां पर लिक रखा है फ्यूल प्रेशर सेंसर यह फ्यूल प्रेशर सेंसर आउटलेट यानि कि इसमें फाइब बार का फूल प्रेशर रहेगा जो कि आपको डीजल पंसे जहां से इसका कनेक्टर कनेक्शन को जाईए तो फाइब बार का प्रेशर इसको यहां पर रहेगा बात करते हैं यहां कि यह देख रहे हैं यानि कि यह प्रेशर यह जो फ्यूल प्रेशर सेंसर है यह बाहर से डीजल आएगा आउट्पू डीजल होगा इन सोरी आउट्लेट डीजल होगा यह इनलेट डीजल है है लुट कि अग्या घ्रिज़ करें टीक अच्छी कि अच्छी कि अच्छी कि अच्छी मैं बता दुबारा बताना चाहूंगा थोड़ा सा निस्टेक हो गई है यह वाला जो सेंसर है यह सेंसर अपना यह आपका सेंसर हो गया आपका यह आपका इनलेट हो गया यानि कि यहां से डीजल इसके अंदर आएगा और यह वाला सेंसर वाला जो सेंसर है वो इस डीजल को जो कि इसमें जानेवाला डीजल है उसका pressure को बताएगा लेकिन इसमें इन दोनों pressure को बताने के इस से यहाँ पर यह को इंजेक्ट करेगा शाइलेंशर मैं यह साइलेंशर के उपास पर इसका सिचुएशन और चाहिए नियुट से निकलने वाले धुए पर इसका इसप्रेश किया जाए लिए इसका इस पर होने से क्या होगा की एक złós temperature और भी ज़ादा heat हो जाएगा जिसकी वज़ा से क्या होगा जिसकी वज़ा से DPF यानि कि यहां पर DPF जमा होगा वो बहार निकल जाएगा तो guys यह मेरा technically video था जो मैंने आपको बताने की कोशिश किये अगर मेरे वीडियों पसंद आईए तो please like किजिए comments किजिए और next video के लिए आप ज़रूर लिखिए कि किस तरीके से अगली video होना चाहिए thank you very much watching for this video और मेरा आने वाला वीडियो रेगा यह से काड़ी के ओपर भी thank you thank you very much watching for this video